जै जै श्री राम जै जै हनुमान भक्त जनों तुल्सी दास जी द्वारा रचित श्री राम चरित मानस में सबसे सुन्दर तसंग आता है सुन्दर काल का जी हां यह सुन्दर कांड परम राम भक्त श्री हनुमान जी की अनेक अनेक लीलाओं का वर्णन करता है कहते हैं सुन्दर कांड को पढ़ने सुनने एवं गाने से भक्तों को पूरी रामायन पढ़ने का शुब फल प्राप्त होता है तथा साथ ही साथ हनुमान जी और प्रभुश्री राम जी की क्रिपाएं फ्राप्त होती तो आईए पवित्र पावन सुंदर कांड का संगीत मैश्रमन इस सरलवाणी में सुनते हैं एक बार फिर मेरे साथ बोलिये बोलिये भगवान श्री राम चंदर जी महराज की बुली श्री हनुमान जी महराज की रामायन में सबसे सुंदर बगतों सुंदर कांड है श्री हनमत की लीलाओं का करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुंदर श्री हनमत की लीलाओं का करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुंदर मा सीता को खोचते खोचते श्री हनुमान जी अंगत जामत जी और अन्यवीर सागर तक पर आ पहुँचे जामबंत के याद दिलाने पर श्री हनुमान जी को उनका बल याद आ जाता है और वे प्रभुराम जी की मुद्रिका को मुख में डालकर पवनवेख से उड़कर सागर पार करने को निकल पड़ते हैं मार्ग में उन्हें सुर्सा नामक राक्षसी मिलती है जिसे देवताओं ने आहार का वर्दान दिया हुआ है देवताओं के वर्दान का मान रखते हुए श्री हनुमान जी उसके पेट में से होकर निकल आते हैं सुर्सा उनकी चतुराई से अतिप्रसन्न होती है और उन्हें विजय होने का आशिरवाद देती है उड़ते उड़ते अनुमान जी लंका नगरिया पहुँचते हैं के क्या देखते हैं द्वार पर लंकीनी पहरा दे रही है श्री हनुमान जी जियों ही लग रूप बना कर भीतर प्रवेश करने लगते हैं कि लंकिनी उनका मार्ग रोपकर उनसे युद्ध करने लगती है मारी लात मुष्ठिकाती मारी लंकिनी धरा पे गिर आई जाओ राम के काज कराओ हनुमत से वो बतलाई लंका भीतर हनुमत आए अखियां फिर चौंधाई है सिया मा का पता न पाए सिया मा का पता न पाए एरत में हनुमान है श्री हनुमत की लीलाओं का करता ये गुणगान है करता ये कुणगान है रामायन में सबसे सुन्दर वंग तो सुन्दर कान है शीहन मत की लीलाओं का करता ये कुणगान है करता ये कुणगान है रामायन में सबसे सुन्दर लंका में घूमते घूमते अचानक उन्हें श्री राम नाम अंकित एक खुटिया दिखती है सत्य जानने हे तू वे ब्रहमन का रूप बना खुटिया में जाते हैं तो वहाँ पर पापी रामन का श्री राम का परमभक भाई विभीशन को पाते हैं दोनों में मैत्री हो जाती है और वही से हनुमान जी को मा सिया का पता प्राप्त होता है अशोग पाटिका में पहुँचकर श्री हनुमान जी मा सिया को प्रभू की मुत्री का देकर उनका संदेश देते हैं और मा सीता से वाधसल्य और धेर सारे बर्दान प्राप्त करते ही मा सीता की अनुमती लेकर वो बगिया से फल तोड़ कर खाने लगते हैं जिस से उनका राक्षसों से भेंकर युद्ध हो जाता है जिसमें रावन का पुत्र अक्षे कुमार भी उनके हाथों मारा जाता है अब रावन का परम प्रतापी पुत्र मेगनाद उन्हें पकड़ कर अपने पिता रावन के पास ले जाता है सीता मा को वापस कर दो हनुमत ये समझाते हैं सुनी बात हनुमत की रावन क्रोध में आजाते हैं तेल पोरी पट बांद पुनी फिर पूँच में आगती लगवाई हनुमत ने भी राम बोलके सारी लंका जलवाई गुझ रहा लंका में देखो हाँ गुझ रहा लंका में देखो भगतों जै श्री राम है श्री हनुमत की लीलाओं का करता ये गुणदान है करता ये गुणदान है रामायन में सबसे सुन्दर, उग तो सुन्दर कान, शीहन मत की लीला ओता, करता ये गुण गान, करता ये गुण गान, रामायन में सबसे सुन्दर श्री हनुमान जी ने जै जै श्री राम का उधोश करते हुए, सारी लंका को अपनी जलती हुई पूच से जला दिया, इधर हनुमान जी जै श्री राम बोलते जाते, उधर लंका में हाहा कार मचता जाता, एक विभीषन की कुटिया को छोड़, सारी लंका जलकर राख बना समुद्र में अपनी पूँच की आग बुझा कर हनुमान जी मा सिया के सन मुख फिर आते हैं और निशानी स्वरूप उनकी चूडा मनी लेकर जै श्री राम का उधोश करते हुए रामा दल में लोट आते हैं प्रभू श्री राम सीता का संदेश प्राप्त करते हैं तो हनुमान को रिदे से लगा लेते हैं और उन्हें भरत समान भाई बताते हैं अब प्रभू की सेना सागर्तट पर आप पहुची है तीन दिनों तक करी तफस्या फिर भी सागर ना माना श्री राम ने अगनिवान फिर अपने धनुश पर खाताना शमा मांग ली सागर ने और ये उपाय थे बतलाए नल और नील के हाथों सागर पर से तू को बंधवाए शिला तेर गई सागर में शिला तेर गई सागर में जिस पर तो लिखा श्री राम है श्री हनमत की लीलाओं का करता ये गुणगान है करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दर पुण तो सुन्दर कान है शीहन मत की लीला ओंका करता ये गुणगान है करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दर सागर पर सेतु बांध राम सेना लंका तटपरा पहुची रावन का भाई विवीशन तो पहले ही रामा दल में सम्मिलित हो चुका था आज रावन सेना का संचालन मेगनात कर रहा है और इधर राम सेना का नेत्रत्व लक्ष्मन जी कर रहे हैं दोनों योधाओं में घंघोर भयंकर युद्ध हुआ कि तभी मेगनात ने शक्ति प्रहार से लक्ष्मन जी को मुर्चित कर दिया विभीषण के कहने पर लंका नगरी से श्री हनुमान जी वैद्ध सुषेण को लियाए वैद्ध जी के बताय नुसार श्री हनुमान जी पवनवेग से उड़कर हिमालय परवत स्रंकला से संजीवन बूटी वाला द्रोणा गिरी परवती उठालाए संजीवन ग्रहन करते ही लक्ष्मन जी जीवित हो उठे और पूरे रामा दल में जै श्री राम और जै हनुमान जी की जैकार होने लगी बूटी वाला परवत लाए प्राण लखन के राखे थे राम काज करने में हनुमत भगतों सबसे आगे थे भरत समान बताए राम जी उनको हिर्द लगाए थे प्रेम के आँसू भक्त और भगवान के आँखों आए थे राम चरण में बैठ गए थे राम चरण में बैठ गए थे भगतों फिर हनुमान है श्री हनुमत की लीलाओं का करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दर कुण तों सुन्दर कान है श्री हनुमत की लीलाओं का करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दर रावन और राम जी के बीज घंगोर युद्ध हुआ भगतों और रावन का अंकर प्रभूश्री राम जी ने मा जानकी को उनकी कैद से चुड़ाया और भाता लक्षमन अपनी पत्नी सीता और अनेक अनेक योधाओं के साथ पुश्पक विमान चड़कर अयोध्या आ गए भाई भरत ने विधी विधान से राम जी का राज तिलक करवाया अयोध्या नगरी ने दीप जला कर सारे नगर में दीबावली मनाई देश देश आंतर के राजाओं ने राम जी और सीता जी को अनमोल उपहार दिये विभीषण ने भी अनमोल रतनों की माला मा सीता को भेट स्वरूर दी जो मा सीता जी ने हनुमत के कले में पहना दी और हनुमत को देखो माला का एक-एक मन का तोड़ता जाता है और उसे भेटता जाता है विभीषण के पूछने पर हनुमान जी कहते हैं कि जिस माला मैं श्री राम नहीं वो माला भला मेरे किस काम कि क्रोधवे विभीषण के ताना देने पर हनुमान जी क्या करते हैं आईए सुनाता हूँ लंका पतीने हसी उळाई आखों आसु भर आई सीना चीर के राम सिया का दर्शन सबको करवाई राम नाम का चंदन अपने कन मन पे सब रंग डाला राम भग्त कोई हुआ नहोगा अनुमत तुम सामत वाला जिसकी श्वास श्वास में भग्तों बस्ते प्रभु श्री राम है श्री अनुमत की लिलाओं का करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दे